Good morning friends GNM first year का मनोविज्ञान का मैं अगले टॉपिक के बारे में बात कर रहा हूँ। नर्स का मनोविज्ञान अध्ययन करने का क्या महत्व है? नर्स के लिए मनोविज्ञान का अध्ययन क्यों ज़रूरी है? उसका क्या महत्व है लाइफ में? देखिए, मनोविज्ञान एक ऐसी विज्ञान है जो कि लोगों की मनोस्थिति को पढ़ने में, समझन, समझने में ये सहायता प्रदान करती है कि लोगों की, लोग कैसे सोचते हैं, लोग कैसा बिहेवियर करते हैं, लोगों की मनोस्थिति क्या है, इस चीज़ को समझने में मनोविज्ञान बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और इसमें नर्स का महत्व इसलिए बढ़ जाता है कि नर्स का आप देखेंगे कि नर्स का जो भी कार्य है लोगों के साथ है, पेशेंट के साथ है, पेशेंट के साथ हमेशा रहना है, पेशेंट को केयर करना है। और हर पेशेंट की अपनी अपनी अलग मनोस्थिति होती है, हर पेशेंट की अलग अलग बिहेवियर होता है। उसको समझना, उसके साथ उसको ट्रीट करना, उसको हैंडल करना एक बहुत बड़ी एक चैलेंज होता है। ये एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है और उसके साथ कैसे हम हैंडल करेंगे ये मनोविज्ञान सिखलाती है। मनोविज्ञान लोगों को मानसिक स्थिति को अध्ययन को बताती है कि आप कैसे उस व्यक्ति को क्या सोच रहा है, व्यक्ति आगे क्या कर सकता है, आगे उसकी क्या समस्या हो सकती है। उससे क्या होता है, मनोविज्ञान अध्ययन करने से पता चलता है लोगों की मनोस्थिति किस दशा में कैसा होता है, उसका चेहरा का हाव भाव क्या बता रहा है, उसकी गतिविधियाँ क्या बता रही हैं, ये सब चीज़ का होता है मनोविज्ञान से पता चलता है, जिसके अध्ययन से आप पेशेंट को अच्छे से समझ सकते हैं कि पेशेंट का जो चेहरा का हाव भाव है, जो शरीर की गतिविधियाँ हैं, वो क्या बता रहा है, वो क्या करना चाह रहा है, वो किस कैसा बिहेवियर करना चाह रहा है, जिसके आधार पर आप अपने डिसीजन, अपने निर्णय, अपनी क्षमता के हिसाब से उसको निर्णय ले सकते हैं, उसको ट्रीटमेंट दे सकते हैं। इसके में हम बात करेंगे नर्स के मनोविज्ञान अध्ययन करने से क्या क्या फायदा होता है। स्वयं को समझने में, जैसे आदमी को, जैसे नर्स हैं तो उनको खुद पेशेंट के साथ वर्क करना है तो उसे खुद को समझना पड़ेगा, स्वयं को समझने में मतलब उसे खुद को समझना पड़ेगा कि हमारे पास कितनी काबिलियत है, हमारे पास कितना नॉलेज है, हम कैसे पेशेंट को कितना हैंडल कर सकते हैं, मेरी क्षमता कितना है। इस चीज़ को आदमी मनोविज्ञान पढ़ने से अपनी जो आंतरिक शक्ति होती है, जो आंतरिक क्षमता होती है, जो आंतरिक आत्मबल होता है, जो आंतरिक ज्ञान होता है, उसकी अनुभूति होती है, जिसके आधार पर आप सामने वाले व्यक्ति को साथ कैसे बिहेवियर करना है उसका आकलन कर सकते हैं, उसको समझ सकते हैं, उसको अच्छी ट्रीटमेंट दे सकते हैं। और आप क्या निर्णय लेना है, निर्णय लेने में मनोविज्ञान का बहुत बड़ा हेल्प होता है, क्योंकि यह एक ऐसी विज्ञान है जो लोगों को सोचने की क्षमता, समझने की क्षमता को क्या करता है, बढ़ाता है और बतलाता है कि आप किस परिस्थिति में कैसा डिसीजन लेना है। पेशेंट यदि इस टाइप के बिहेवियर कर रहा है तो उसके साथ कैसे बिहेवियर करना आपको है, इन सब बातों को मनोविज्ञान बतलाता है, जिससे नर्स को क्या होता है, खुद को समझने में भी हेल्प मिलता है कि हम कैसे दूसरे के साथ अपने आप को एडजस्ट करेंगे, कैसे दूसरे के साथ अपने आप को इन्वॉल्व करेंगे। रोग दूसरे व्यक्ति को समझने में सक्षम होना। दूसरे व्यक्ति, जैसे दूसरा कोई व्यक्ति है तो उसके नापसंद, पसंद, हर व्यक्ति का पसंद नापसंद अलग होता है, अभिरुचि अलग होती है, उसकी क्षमता अलग होती है, उसकी भावनात्मक भी अलग होता है, उसकी सहिष्णुता भी अलग होता है, उसकी मानवता प्रेम भी अलग होता है। ये सब हर व्यक्ति का अलग अलग होता है, जिससे क्या होता है कि आप मनोविज्ञान अध्ययन किए हैं तो आप उससे फायदा आपको क्या होगा कि व्यक्ति की इच्छा क्या है, उसकी अभिव्यक्ति क्या है, उसकी अभिरुचि क्या है, उसकी मानवता क्या है, इन चीज़ों को आप उसकी गतिविधि से, उनकी बातों से, उनके बिहेवियर से आप समझ सकते हैं कि यह व्यक्ति किस नेचर का है, यह व्यक्ति का व्यवहार कैसा है, उसको उसके साथ हमको किस टाइप का बिहेवियर करना है। जैसे व्यक्ति, कुछ व्यक्ति का जो नेचर होता है बहुत पोलाइट होता है, मतलब व्यक्ति के साथ अच्छे से बिहेवियर करता है, तो उसके साथ आप अच्छे से ट्रीट, अपने आप को ट्रीट कर सकती हैं। कुछ व्यक्ति होता है रुष्ट टाइप का होता है, तो उसके साथ आपको बहुत ही रिस्ट्रिक्टली बिहेव करना है, मतलब कि आपको उतना ही उसके साथ घुल मिलना है जितना हो सके, बहुत ज़्यादा उसके साथ नहीं घुलना मिलना है। इन सभी बातों को ध्यान रखना है, जो कि मनोविज्ञान उसे बतलाता है कि लोग के सामने वाला व्यक्ति क्या सोच रहा है, सामने वाला व्यक्ति का बिहेवियर किस टाइप का है। नर्स के लिए मनोदैहिक संबंधों को समझने में सहायक होता है। यह क्या करता है कि एक व्यक्ति से जैसे आप एक क्योंकि होता क्या है कि नर्स को हमेशा पेशेंट के साथ रहना है, तो पेशेंट के साथ उसका एक अलग लगाव होता है, मतलब कि एक वैचारिक लगाव होता है पेशेंट के साथ, तो उसको लग, वैचारिक लगाव में उसमें मनोविज्ञान बहुत हेल्प करता है, क्योंकि आप सामने वाले को विचार से, बिहेवियर से समझ सकते हैं कि इस व्यक्ति का जो विचार है किस टाइप का है, उसके साथ हमको किस टाइप के बिहेवियर करना है। ये जो क्या होता है मनोविज्ञान से समझ में आता है, ये आपको बतलाता है।
जिसे आप जैसे जब तक से आपको पेशेंट के साथ एक अच्छा रिलेशन नहीं होगा तब तक से आप पेशेंट को आप अच्छी सेवा नहीं दे सकते हैं। तो इसके लिए पेशेंट को भी समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, तभी आपका पेशेंट के साथ एक अच्छा रिलेशन बनेगा, एक अच्छा बॉन्डिंग बनेगा, तभी आप पेशेंट को अच्छे से केयर कर सकते हैं। और उसके लिए पेशेंट का हर गतिविधि को समझना भी आपके लिए भी ज़रूरी है, तभी आप पेशेंट के साथ बहुत अच्छा से गतिविधि बॉन्डिंग कर सकते हैं। क्योंकि यदि पेशेंट का बिहेवियर ही गड़बड़ होगा तो उसके साथ आपको अच्छे बॉन्डिंग नहीं बन सकता है। जब आपके अच्छा बॉन्डिंग नहीं बन पाएगा पेशेंट के साथ तो आप उसको अच्छे से केयर नहीं दे सकते हैं। क्योंकि नर्सिंग एस, एस एक ऐसी सर्विस है जिसमें आपको पेशेंट के साथ हमेशा रहना है, ट्वेंटी फोर आवर पेशेंट के साथ रहना है, ट्वेंटी फोर आवर पेशेंट को सर्विस देना है, उसके हर ख्याल रखना है, उसके हर सेवा को ध्यान रखना है। तो उसके साथ उसके विचार, उसके बिहेवियर, उसकी थिंकिंग को आपके साथ मैच होना ही चाहिए, आपको उस, उसको समझना ही चाहिए। नर्स के लिए नर्सिंग केयर प्रदान करने में सहायक होता है। देखिए उसको नर्सिंग केयर, जैसे आपको मालूम है कि बहुत सी ऐसी बीमारियाँ हैं जिसका ट्रीटमेंट आपको नहीं हो सकता है, जैसे डिप्रेशन हुआ, आत्मघात हुआ, ये सब चीज़ ऐसी बीमारी है जिसको आप, आप दवा से आप उसको ठीक नहीं कर सकते हैं। उसके लिए व्यक्ति के साहस की ज़रूरत होती है, उसको आत्मसम्मान की ज़रूरत होती है, आत्मबल की ज़रूरत होती है, जो कि नर्सिंग केयर में जो नर्सें होती हैं उनको ऐसी साहस देती हैं, उनको ऐसी आत्मबल प्रदान करती हैं, उनकी ऐसी थिंकिंग प्रदान करती हैं ताकि व्यक्ति के अंदर आत्मबल जगे, आत्मसम्मान जगे और व्यक्ति खुद ब खुद उस बीमारी से बाहर निकलने की कोशिश करे। तो इसमें क्या होता है तो जो नर्सिंग होती है उनका ये भी एक सिद्धांत होता है कि पेशेंट को हमेशा साहस प्रदान करे, पेशेंट को कभी भी डिमोरलाइज नहीं करना चाहिए, हमेशा उसको आत्मबल देना चाहिए, क्योंकि आत्मबल एक ऐसी शक्ति है जो व्यक्ति को, गिरे हुए व्यक्ति को भी जगा सकता है, उठा सकता है। इसीलिए पेशेंट को आत्मबल की जरूरत है, जो कि नर्सिंग केयर के समय नर्स लोग उनको साहस देती हैं, नहीं आप ठीक हो सकते हैं, आप घबराइए मत। उससे क्या होता है, पेशेंट के अंदर आत्मबल जगता है और पेशेंट अपने आप को ठीक होने में हेल्प करता है। नर्स एक, एक, एक बेहतर स्वास्थ्य शिक्षक के रूप में भी कार्य करती हैं, क्योंकि उनको पेशेंट के साथ रहना होता है, पेशेंट को हमेशा ट्रेंड करना होता है, हमेशा उनको बताना होता है, उनको नॉलेज देना होता है, तो एक शिक्षक के रूप में भी कार्य करती हैं।
उसके बाद मनोविज्ञान के ज्ञान के आधार पर आप नर्स क्या कर सकते हैं, परिजनों को उनके बीमारी के बारे में, उनके जांच के बारे में, उनके उपचार के बारे में, उनकी पद्धति के बारे में, पुनर्वास के बारे में, पेशेंट को बीमारी से कैसे रोकथाम की जाए, उसकी आदतों के बारे में आप बतला सकते हैं। अब देखिए होता क्या है कि जैसे जैसे होता क्या है कि पेशेंट को जो घर वाले होते हैं उनको भी पेशेंट के बारे में बताना होता है। तो जो नर्स होती हैं वो घर वाले का जो विचार होता है, सोच होता है, उसको देखते हुए, समझते हुए पेशेंट की हर गतिविधि को बताया जाता है। इस मान लीजिए कुछ ऐसे भी परिवार होते हैं जो कि बहुत रुष्टली होते हैं, पेशेंट के साथ उतना और संबंध नहीं बनाना चाहते हैं। तो ऐसी परिस्थिति में नर्स को हर बातों को कैसे उसके परिजनों को बताना है, उनकी परिजनों को क्या मनोस्थिति है, पेशेंट की क्या मनोस्थिति है, उसके हिसाब से उसको समझ समायोजन करना होता है। जैसे कोई बहुत, जैसे होता है कि बहुत बड़ी बीमारी है तो उसको कैसे हैंडल करना है, पेशेंट के घर वालों को कैसे बताना है ताकि घर वाले घबराएं मत। क्योंकि सबसे बहुत होती है व्यक्ति को आत्मविश्वास। आत्मविश्वास को बनाए रखने के लिए पेशेंट के घर वाले को, पेशेंट को कभी भी डराना नहीं चाहिए। कोई भी बीमारी हो, बड़ी से बड़ी बीमारी हो, पेशेंट को डराना नहीं चाहिए, क्योंकि कितना भी बड़ी बीमारी हो वो इलाज से ही ठीक होगा। इसलिए उसको इस टाइप से बताना है कि पेशेंट घबराए नहीं, हर बीमारी का इलाज है और आराम से उसको ट्रीट किया जा सके। इसके लिए पेशेंट के घर वालों का भी मनोस्थिति को समझना बहुत जरूरी होता है। नर्स के लिए मनोविज्ञान जो है सफल व्यक्तित्व और व्यावसायिक संयोजन में सहायक होता है। देखिए, एक आपको एक अच्छा नर्स बनना है तो आपको मनोविज्ञान का अध्ययन बहुत जरूरी है, जिससे क्या होता है, एक आप सफल व्यक्तित्व, सफल व्यक्तित्व की मतलब कि आपकी जो अंदर की जो क्षमता है, अंदर की जो आपको व्यक्तित्व है, वो समझ में आता है आपको कि हमको, क्योंकि जो नर्सिंग केयर है एक ऐसी सर्विस है जो कि आपको हमेशा समाज में रहना है, लोगों के साथ रहना है। तो लोगों के साथ रहने के लिए जो आपकी जो आंतरिक जो बिहेवियर है, आपकी आंतरिक जो विचार है, वो खुला टाइप का होना चाहिए, जो कि व्यक्ति को मनोविज्ञान से क्या होता है, समझ में आता है कि हमको कैसे लोगों के साथ बिहेवियर करना है, लोगों के साथ मेरा कैसा विचार होना चाहिए, लोगों के साथ मेरा कैसा सोच होना चाहिए, जो कि एक व्यक्तित्व के विकास में सहायक होता है। उससे क्या होता है कि आपकी जो प्रैक्टिस होती है, जो आपकी सर्विस होती है, जितना ही अच्छा आप पेशेंट को अच्छा सर्विस देंगे, अच्छा बिहेवियर देंगे, उतना ही पेशेंट आपके पास आएगा, जो कि आपके व्यवसाय में भी वृद्धि होगा और आपके व्यक्तित्व में भी अच्छा खासा विकास होगा। Thank you.